हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। जैसा कि गर्मियां आने ही वाली हैं, ऐसे में अगर आप pregnancy प्लानिंग की तैयारी कर रही हैं तो आपको कुछ बातों की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। pregnancy के दौरान गर्मियां बहुत बड़ी दिक्कत पैदा कर देती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गर्मियों के दौरान pregnancy consiv करने से माँ और बच्चे पर क्या-क्या असर पड़ता है और आपको कौन-कौन सी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और pregnancy के बाद पेरेंटिंग से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई कार्ड में दिया गया है। देखिए, गर्मियां तो वैसे ही किसी को पसंद नहीं आती, लेकिन pregnancy के दौरान गर्मियां बहुत बड़ी परेशानी का कारण बन सकती हैं। गर्मी की वजह से डिहाइड्रेशन हो सकता है, जो कि pregnancy के दौरान खतरनाक साबित हो सकता है। इस वजह से pregnancy के दौरान और ख़ास तौर पर गर्मियों के दौरान हाइड्रेट रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसके अलावा pregnancy में बहुत ज़्यादा गर्मी के कारण महिलाओं को हाइपरथर्मिया हो सकता है, जिसमें बार-बार बुखार आता है। कुछ स्टडीज़ में तो ये सामने आया है कि ज़्यादा टेम्परेचर के कारण कई महिलाओं को मृत बच्चों का जन्म हुआ है या फिर समय से पहले बेबी की डिलीवरी हो जाती है। इसके अलावा बेबी का वजन भी कम रहता है। कैनेडियन मेडिकल एसोसिएशन जर्नल में एक स्टडी प्रकाशित हुई है, जिसके अनुसार pregnancy के आखिरी महीने में गर्मी की वजह से जेस्टेशनल डायबिटीज का खतरा तीन गुना तक बढ़ जाता है। अब ऐसे में कई महिलाओं के दिमाग में ये भी सवाल आता है कि ये जेस्टेशनल डायबिटीज होती क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि जेस्टेशनल डायबिटीज एक ऐसी सिचुएशन है जो pregnancy के दौरान पैदा होती है और ये टेम्परेरी सिचुएशन होती है जिसमें महिलाओं में टाइप टू डायबिटीज का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और बाद में उन महिलाओं को सेहत संबंधी समस्याएं भी दिखाई देने लगती हैं। एक स्टडी में ये भी पाया गया है कि जिन महिलाओं को pregnancy के दौरान जेस्टेशनल डायबिटीज रही है उन लोगों को पोस्टपार्टम डिप्रेशन भी होने लगा है और इसी जेस्टेशनल डायबिटीज की वजह से जन्म के समय बेबी का वजन बहुत ज़्यादा हो जाता है या फिर समय से पहले ही डिलीवरी हो जाती है या फिर आगे चलकर बेबी को भी टाइप टू डायबिटीज होने का खतरा बढ़ जाता है। अब ऐसे में महिलाओं के दिमाग में ये भी सवाल आ सकता है कि अगर pregnancy गर्मी के मौसम में प्लान ना की जाए तो कौन से मौसम में प्लान करनी चाहिए। इसका सबसे सही और अच्छा जवाब है कि आपको सर्दियों के मौसम में pregnancy प्लान करनी चाहिए, क्योंकि अगर हम स्टडी की माने तो ठंडे तापमान में इंसुलिन सेंसिटिविटी में सुधार आता है, जिसकी वजह से शरीर के ऊतक एक्टिव हो जाते हैं और इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर होते हैं, खासतौर पर ब्राउन फैट कैलोरी को कम करने में आपकी हेल्प करते हैं, जो कि डायबिटीज और मोटापे जैसी समस्याओं के लिए जिम्मेदार होते हैं। और इसी वजह से जिन महिलाओं ने pregnancy सर्दी के मौसम में प्लान की होती है उन महिलाओं में जेस्टेशनल डायबिटीज होने का खतरा बहुत कम होता है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि जिस स्टडी को मैं रेफर कर रही हूँ उस स्टडी में क्या पाया गया है।
इस रिसर्च के लिए लगभग चार लाख महिलाओं को कंसीडर किया गया और जिस एरिया में वो रहती थी उस एरिया के तापमान और इन महिलाओं के मेडिकल रिकॉर्ड को भी रिकॉर्ड किया गया। ये रिसर्च लगभग 12 साल तक चली और उसके बाद इन महिलाओं ने पांच लाख पचास हजार बच्चों को जन्म दिया, जिससे शोधकर्ताओं ने ये पाया कि जो महिलाएं ठंडे तापमान वाले एरिया में रहती थी या जिन्होंने pregnancy सर्दियों के मौसम में कंसीव की थी, उनके अंदर जेस्टेशनल डायबिटीज होने का खतरा 4.6% पाया गया। यानी कि लगभग 1000 महिलाओं में से 46 महिलाओं को जेस्टेशनल डायबिटीज होने के चांसेस थे। वहीं जो महिलाएं pregnancy के दौरान गर्म स्थानों पर रहती थी या जिन्होंने गर्मियों में pregnancy कंसीव की थी, उनके अंदर जेस्टेशनल डायबिटीज होने का खतरा 7.7% पाया गया। यानी कि लगभग 1000 महिलाओं में से 77 महिलाओं को जेस्टेशनल डायबिटीज होने का खतरा बना रहा। तो ऐसे में इस स्टडी के आधार पर यह कहा जा सकता है कि गर्म स्थानों पर रहने वाली महिलाओं के अंदर जेस्टेशनल डायबिटीज होने का खतरा ज़्यादा रहता है। लेकिन इस स्टडी में बीएमआई यानी कि वजन बढ़ने, शारीरिक गतिविधियों और डाइट को शामिल नहीं किया गया था। तो ऐसे में ये स्टडी पूरी तरीके से सही भी नहीं मानी जा सकती है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि pregnancy के दौरान गर्मियों में आपको बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसे में अगर हो सके तो गर्मी के मौसम में अपने आप को ठंडा रखने की कोशिश करें। साथ के साथ उन तरीकों को जिनसे महिलाओं को जेस्टेशनल डायबिटीज से बचने में मदद मिलती है, उन तरीकों का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। इसके लिए खास तौर पर आप pregnancy के दौरान क्या खाती हैं उसके ऊपर आपको ज़्यादा नज़र रखनी चाहिए। अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।